स्टार प्लस का पॉपुलर शो बना हुआ है तेरा मेरा साथ रहे लेकिन उससे भी कई जादा पॉपुलर नजर आ रहे हैं अभिनेता मुहम्मद नाजिम जो सक्षम मोदी का किरदार बेहद खुबसूर्ती से परदे पर पेश कर रहे हैं और अपनी दमदार एक्टिंग के सा साथ अपने हैंडसम लुक से भी सभी को अपना दिवाना बना रहे हैं जिन्हें सभी घर घर देखना बेहद बसंद कर रहे हैं लेकिन दोस्तों आप अभिनेता मुहम्मद नाजिम की प्रोफेशनल लाइफ के बारे में तो सब जानते हैं पर क्या इनकी रियल लाइफ फैम से रूबरू कराने वाले हैं और साथ ही उनसे जुड़े इन सभी सवालों के जवाब तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इनकी फैमली से जुड़ी इन सभी बातों के बारे में तो आप हमारे साथ हमारी इस वीडियो के अंत तक बने रहे हैं लेकिन इस से पहले इस दमद 1984 को मलेर कोटला पंजाब में हुआ था इनके परिवार में इन्हें मिला कर कुल 5 सदस्य हैं जिसमें इनके माता पिता और इनका एक छोटा भाई और बड़ी बहन शामिल हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इनके घर के मुखिया यानी इनके पिता के बारे में जिनका नाम ना तो इंटरनेट पर मेंशन है और ना ही कोई इन्फॉर्मेशन हमारे पास है लेकिन उनकी कुछ तस्वीरे हमें इंटरनेट पर देखने को मिल सकती हैं जिसमें वो काफी बूढ जो लाइम लाइट से काफी दूर रहते हैं अब बात करते हैं इनकी मां के बारे में जिनका नाम भी इंटरनेट पर मेंशन नहीं है ना ही कोई इन्फॉर्मेशन हमारे पास है जिससे साफ जाहिर होता है कि वो लाइम लाइट से काफी दूर रहती है लेकिन उनकी एक दो तस्वीरे हमें उनके बेटे मुहम्मद नाजिम के साथ देखने को मिल सकती है जो दिखने में काफी बूरी नजर आती है आपको बता दें कि मुहम्मद नाजिम अपनी मा के साथ काफी जादा समय बिताना पसंद करते हैं और उनको जान से जादा प्यार करते हैं माता पिता के बाद अब बात करें इनके छोटे भाई के बारे में जो लाइम लाइट से काफी दूर रहते हैं जिनके बारे में कोई भी इंफर्मेशन नहीं है लेकिन उनकी एक दो तस्वीरे हमें इनके साथ देखने को मिल सकती हैं जो दिखने में बिलकुल अपने भाई की जरे नजर आते हैं जिनके साथ ये अभिनेता काफी अच्छा बार्ण शेयर करते हैं अब बात करते हैं इनकी बड़ी बहन के बारे में तो हम आपको बता दें कि उनकी शादी हो चुकी है जो लाइम लाइट से काफी दूर रहती हैं लेकिन उनकी शादी की कुछ तस्वीर इनके साथ देखने को मिल सकती हैं जो दिखने में बेहद खूबसूरत नजर आती हैं जिनके साथ ये काफी अच्छा बॉर्ण शेयर करते हैं फैमली के बाद बात करें इनकी परसनल लाइफ के बारे में तो हम आपको बता दें कि इनकी शादी तो नहीं हुई है लेकिन खबरों के मुताबिक ये शाइना सेथ नाम की लड़की को डेट कर रहे हैं और उनसे जल्द ही शादी भी करने वाले हैं इनके साथ इनकी बहुत सा फैवरेट एक्टरिस कैटरीना कैफ हैं जिन्हें ये बहुत पसंद करते हैं और उनके साथ फिल्मों में काम करना चाहते हैं दरसल जब इन्होंने कैटरीना कैफ को पहली बार वेलकम मूवी में संजना का किर्दार अदा करते देखा था तभी ये उनके फैन बन गए थे औ फैमली से मिलकर आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और भी इंट्रेस्टिंग और मज़ेदार खबरों को हर रोज जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले